हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। दोस्तों यहाँ पर RRB ALP भर्ती 2024 को लेकर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है रेलवे के द्वारा। छः साल के बाद में यहाँ पर नोटिफिकेशन आया है ये जीरो वन दो हज़ार अट्ठारह और जीरो वन दो हज़ार चौबीस, यानी कि टोटल छः साल का अंतराल के बाद में, और वो भी पोस्ट हैं पाँच हज़ार छः सौ छियानवे, यानी कि सिर्फ और सिर्फ आपकी लगभग पाँच हज़ार सात सौ पद है वो जारी किए गए हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि Technician की वैकेंसी यहाँ पर इसमें नहीं दी गई है, जबकि नॉर्मली इससे पहले ये होता आया है कि ALP असिस्टेंट लोको पायलट की जब भर्ती आती है तो उसके साथ में Technician और ALP दोनों की वैकेंसीज आती है। इससे पहले 2018 में भी यही था, 2014 में जब आई उससे में भी यही था, और पहले जितनी भी वैकेंसी आई लगभग सभी में यही प्रोसेस अपनाया गया। बट इस बार Technician की वैकेंसी यहाँ पर नहीं दी गई है। इसका बड़ा रीज़न क्या है वो इस वीडियो में आपको बताएँगे, और साथ ही जो यहाँ पर पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पद हैं ये बढ़ेंगे आपके, आपको अंदर की जो बात है रेलवे की जो वो हम बताने वाले हैं इस वीडियो में। और भी जो चीज़ें हैं जैसे एज में फिलहाल एज क्राइटेरिया क्या है, क्या छूट और मिल सकती है क्या, इस पर भी ये बात करेंगे, सैलरी, योग्यता और पूरी जानकारी यानी कि हम कवर करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि रेलवे से जुड़ी हर प्रकार की अपडेट आप तक सबसे पहले और सही तरीके से पहुंचे। काफ़ी लोग मुझे पुराने जो फॉलोअर्स हैं, जो सब्सक्राइबर्स हैं हमारे, वो मुझे जानते भी होंगे कि क्या कुछ यहाँ पर हम हैं फिलहाल और क्या हम रेलवे के लिए जो काम कर रहे हैं, जो अपडेट निकाल के लेके आ रहे हैं, वो यहाँ पर क्या कुछ है। तो स्टार्ट करते हैं। एक सबसे बड़ा रीज़न तो ये है कि Technician की वैकेंसी क्यों नहीं आई। तो इसका रीज़न के लिए हमें यहाँ पर ये लेटर जो कि 8 जनवरी 2024 को आया था, इस पे हालांकि हमने वीडियो नहीं बनाया क्योंकि थोड़ा सा हम डिले हो गए थे और हमें लगता था कि यहाँ पर ज़्यादा लोग नहीं देख पाएंगे, ज़्यादा लोगों तक समाचार है वो पहुँच चुके हैं, क्योंकि हमने खुद ने ये जो नोटिस है हमारे व्हाट्सअप ग्रुप है या फिर हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है इन्फो गवर्नमेंट जॉब के नाम से, वहाँ पर हमने ये प्रोवाइड कर दिया था। तो अब यहाँ पर जो लेटर निकाला गया था 8 जनवरी को, उस टाइम में काफ़ी लोगों के मन में ये डाउट हो गया था कि नई वैकेंसी अब नहीं आएंगी, क्योंकि कुछ इसी प्रकार से ये लेटर निकाला था रेलवे बोर्ड ने कि filling of post of zonal railway production unit for stand by candidate of C E N zero one दो हज़ार अठारह technician and C E N zero three दो हज़ार अठारह जे ई डी एम एस और सी एम ए, यानी कि Technician की जो वैकेंसी है वो स्टैंड बाई कैंडिडेटों से भरी जा रही है। इससे पहले भी आपकी जो एडिशनल पैनल जो आते हैं किसी भी आरआरबी से, एक तो आता है रिप्लेसमेंट पैनल, यानी कि जो बंदे पहले वैकेंसी में जितनी काउंट की गई थी उसी में कोई बंदा छोड़ के गया है या फिर किसी भी वजह से खाली हुआ है वो पद, तो उसको भरा जाता है रिप्लेसमेंट पैनल से। बट जो एडिशनल पैनल जो आ रहे हैं काफ़ी टाइम से देखे होंगे आपने, वो दोस्तों नई वैकेंसी उसके अंदर ऐड की गई है। और इस लेटर में खास तौर पे हम मोटा मोटी देखें तो यही चीज़ इसमें बताई गई है कि जो पद हैं वो यहाँ पर काउंट किए जाएंगे, वो 30 जून 2025 तक के पद काउंट किए जाएंगे। इससे पहले आपके जो 2024 तक के पद काउंट किए गए थे, बट यहाँ पर अब इसको बढ़ा के 30 जून 2025 तक के जितने भी पद हैं Technician के वो काउंट किए जाएंगे। उसके बाद में स्टैंड बाई कैंडिडेट कितने हैं उनको किस हिसाब से सेट करना है, किसी आरआरबी में अगर नहीं है तो उनको दूसरे आरआरबी में शिफ्ट करना है, ये सब चीज़ें होंगी। और उसके बाद में अगर वैकेंसी खाली बचती है तो ओपन मार्केट से भरी जाएंगी। ये चीज़ दोस्तों क्यों होती है, अब अंदर की बात ये है कि जो वेटिंग में जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर अब तो ज़्यादा तो नहीं बचे, क्योंकि एलपी की वेटिंग है वो लगभग क्लियर हो गई थी, लगभग एक से डेढ़ साल पहले ही क्लियर हो गई थी, तो इसीलिए ये नई वैकेंसी निकाल दी गई है। बट जो वेटिंग में जो कैंडिडेट Technician के अंदर ज़्यादा है, वेटिंग निकली है, हालांकि पिछले साल काफ़ी लोगों की वेटिंग क्लियर हुई है, बट अभी भी काफ़ी लोग बचे हुए हैं। तो वो क्या करते हैं, रेलवे बोर्ड दिल्ली और जो भी आप कंसर्न आरआरबी हैं या फिर डीआरएम है, वहाँ पे वो जाते हैं रेगुलरली और उनको ये स-, जो एक यहाँ पर ये बात कहते हैं, जो ऑफिसर ये बात कहते हैं कि पहले आपकी वेटिंग है वो क्लियर होगी, उसी के बाद नई भर्ती हम निकालेंगे। ये एक बड़ा रीज़न है कि जो वेटिंग है में जो कैंडिडेट हैं Technician के, उनकी पहले वेटिंग क्लियर होगी, उसके बाद में आपकी वैकेंसीज Technician की आएंगी। सबसे बड़ा रीज़न तो ये है। और दूसरा यहाँ पर जो पोस्टें तो बहुत खाली हैं, Technician की काफ़ी पोस्टें खाली होती हैं, रिटायरमेंट में काफ़ी लोग रिटायर हो रहे हैं, वो बात अलग है। बट दूसरी चीज़ है वो प्रायोरिटाइजेशन भी एक बड़ा वजह है इसका कि यहाँ पर जो पोस्टें हैं वो आपकी जो है सरेंडर भी की जा रही हैं, चाहे किसी वर्कशॉप में हो, चाहे जोनल रेलवे में हो, कहीं पे भी हो, काफ़ी पोस्टें सरेंडर की जा रही हैं जो काफ़ी टाइम से खाली हैं। तो ये भी एक बड़ा वजह है। तो सबसे तो यही है कि वेटिंग लिस्ट का आपका जो Technician का थोड़ा सा आपको हो सकता है इसी नोटिफिकेशन में मॉडिफाई वगैरह करके फॉर्म भरवाए जाएं, या फिर आपकी जो वैकेंसी है वो एक से दो साल डिले होगी फिर। पर फिलहाल जो नोटिफिकेशन निकाला है वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन निकाला है, हो सकता है आप वीडियो लेट देखो तो आपका जो सो, ब-, जो बड़ा नोटिफिकेशन है, डिटेल्स नोटिफिकेशन, वो भी आ जाए। बट इसमें असिस्टेंट लोको पायलट के पद हैं, 19 फरवरी 2024 तक आप फॉर्म भर सकते हो, 20 जनवरी से फॉर्म स्टार्ट है। और इसमें आपकी जो है लेवल टू उन्नीस सौ, उन्नीस, उन्नीस सौ ग्रेड पे की नौ-, नौकरी है और 19,900 आपका बेसिक रहेगा, जिसके ऊपर फिलहाल की रेट 46% डीए मिला के आपका ट्रेनिंग के अंदर बेसिक प्लस डीए दिया जाता है, जो कि आपका लगभग 25 से 30 हज़ार के बीच में आपको, आपका 28 से 30 हज़ार मानो आपको मिलेगा। और ट्रेनिंग के बाद में आपको काफ़ी सैलरी मिल जाएगी, क्योंकि लोको पायलट की जॉब है तो इसमें रनिंग अलाउंस वगैरह मिलता है, यानी कि आसानी से आपकी साठ हज़ार सत्तर हज़ार रुपये सैलरी है वो बन जाएगी जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होगी, जो कि 4 महीने की ट्रेनिंग होती है। इसमें ए वन स्टैंडर्ड मेडिकल होगा। अगर आपके पास चश्मा है, आपने ऑपरेशन करवाया है, लेजी करवाया है, कोई भी आपका जो है आंखों के रिलेटेड कोई भी ऑपरेट वगैरह हुआ है, या फिर थोड़ा सा भी कलर विजन है आपको कोई भी ये चीज़ है, तो आपको फॉर्म भरने का कोई मतलब नहीं है। क्योंकि पहले तो हम ये सोचते थे कि हमें ड्राइवर में नहीं तो हमें Technician में कहीं ना कहीं पोस्ट मिल जाएगी, बट इस बार सिर्फ और सिर्फ ड्राइवर की भर्ती है तो आपकी अदर पोस्ट नहीं मिलेगी। तो अगर आपका मेडिकली फिट आप नहीं हो, खास तौर पे आंखों का, आपकी सिक्स बाई सिक्स आंखें नहीं है तो आप फॉर्म ना भरें, क्योंकि आपका टाइम और समय और पैसा सारी चीज़ें व्यर्थ होंगी। तो ये चीज़ ध्यान दें, मेडिकल स्टैंडर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एज की अगर हम बात करें तो एक सात दो हज़ार चौबीस तक आपको एज काउंट करनी है और एज है वो 18 से लेकर 30 साल रखी गई है। आपको काफ़ी लोग बोलेंगे छः साल से बढ़ती आ रही तो छूट क्यों नहीं है, तो दोस्तों आपको बता दूं पिछली बार 18 से 28 थी, इस बार यहाँ पर 18 से 30 है, तो छूट पहले से इसमें दी गई है। इससे ज़्यादा छूट की उम्मीद है वो रेलवे से आप ना करें। टोटल वैकेंसी सभी आरआरबी की मिला के पाँच हज़ार छः सौ छियानवे वैकेंसीज इसमें यहाँ पर दर्शाई गई है। हो सकता है आगे क्या हो, क्योंकि ये मैंने आपका थंबनेल में ही लिख दिया है वैकेंसी बढ़ेगी। और डेफिनेटली दोस्तों पिछली बार भी आपकी सताईस हज़ार वैकेंसी आई थी, जो कि इलेक्शन का साल होने की वजह से वो वैकेंसी बढ़ के चौंसठ हज़ार हो गई थी, लगभग ढाई गुना। तो यहाँ पे भी आपकी उम्मीद है वो बरकरार रहेगी, पद है वो जरूर बढ़ेंगे, ये आप मान के चलें। ड्राइवर के तो जरूर बढ़ेंगे, लोको पायलट के तो, बाकी Technician की वैकेंसी तो है नहीं। अगर Technician की वैकेंसी ऐड की जाती है तो दोबारा से फॉर्म भरवाए जाएंगे, क्योंकि आईटीआई वाले जो एक एक साल की जो आईटीआई है उनकी भी Technician में पोस्ट होंगी और वो अपने प्रेफरेंस दोबारा से देंगे, तो वो चीज़ें लंबी खींचेंगी। तो उसमें हम आगे जो अपडेट आएगा वो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। फिलहाल के लिए यहाँ पर यही है, आंखें आपका जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो आप यहाँ पर ध्यान से देख लें। कलर विजन है, बाइकुलर विजन है, फील्ड ऑफ विजन है, नाइट विजन है, आपकी जो भी प्रकार की कोई विजन में आपका डिफॉल्ट है तो आप फॉर्म ना भरें, तो ये चीज़ आप ध्यान दें। योग्यता आईटीआई आपकी रखी गई है और इसके साथ आईटीआई के साथ आपने डिप्लोमा, डिग्री यानी कि उच्च स्तर की जो भी स्टडी की है वो इसमें अलाउ रहेगी, जबकि Technician के अंदर सिर्फ और सिर्फ आईटीआई ही रहती है, डिप्लोमा और बीटेक अलाउ नहीं होती है। ये बड़ा फैक्ट है, वो आईटीआई वालों को मिल जाता है। बात करें कैटेगरी की तो fitter, electrician, instrument mechanical, millwright, maintenance mechanical, mechanical radio TV, electronics mechanical, mechanical motor vehicle, wireman, traction mechanical, armature coil winder आपकी जो है mechanical diesel, heat engine, turner, machinist, refrigerator RSC और या फिर दसवीं पास आपकी जो अप्रेंटिसशिप भी इसमें किया हुआ है किसी का इन ट्रेडों में, तो वो भी फॉर्म भर सकता है। यानी कि अप्रेंटिसशिप दो प्रकार की होता है, आपको पता है, एक तो आईटीआई करके आप एक साल की अप्रेंटिसशिप करते हो, एक दसवीं पास अप्रेंटिसशिप होता है जो तीन साल का होता है, जिसमें आईटीआई भी इंक्लूड कर देता है रेलवे और अप्रेंटिसशिप भी हो जाती है, तो वो लोग भी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। यानी कि वो दसवीं पास प्लस अप्रेंटिसशिप तीन साल वाली है वो भर सकते हैं, और दसवीं पास आईटीआई वाले एनसीवीटी एससीवीटी दोनों फॉर्म भर सकते हैं। ये चीज़ आप ध्यान दें। और आपके डिप्लोमा वगैरह बता दिया, वो भी भर सकते हैं। ऑनलाइन एग्जाम होगी, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, सीबीटी एग्जाम होगा। एग्जाम फीस पाँच सौ रुपये जनरल के लिए रखी गई है और जनरल ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, और एससी एसटी एक्समैन फीमेल और ट्रांसजेंडर वगैरह जो है उनके लिए ढाई सौ रुपये फीस रखी गई है, जो कि आपको अगर आप एग्जाम देने जाओगे तो आपको रिटर्न मिलेगी चार सौ यानी कि तीन सौ नब्बे रुपये अदर कैटेगरी में, और इनकी यहाँ पर एक सौ नब्बे रुपये के समथिंग रुपये है वो यहाँ पर S C S T ex man इनको वापस मिलेगी, जो एग्जाम देंगे उनको, जो एग्जाम नहीं देंगे उनको नहीं मिलेगी। रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो आपका जो फुल नोटिफिकेशन आएगा उसमें आएगा, वही है। सीबीटी आपके होंगे दो, सीबीटी आपका फर्स्ट होगा, उसके बाद में आपका सेकंड सीबीटी होगा जिसमें पेपर होंगे दो, उसमें आपका एक ए पार्ट और बी पार्ट आपको क्वालिफाई नेचर का होगा जो कि टेक्निकल थ्योरी का होगा, उस पर हम जल्दी वीडियो लेकर आ जाएंगे आपके सामने। उसके बाद में क्योंकि ड्राइवर की वैकेंसी है तो तीसरा स्टेज आपका होगा वो होगा एप्टीट्यूड टेस्ट, यानी कि साइको, साइको टेस्ट होगा। उसके बाद में आपका आगे होगा मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ये आपका प्रोसेस होने वाला है मोटा मोटी। बाकी देखते हैं कुछ चेंजमेंट होता है या फिर नहीं। सभी आरआरबी की वेबसाइट दे दी गई है, साथ में एलिजिबिलिटी यहाँ पर आपकी जो एक कैंडिडेट सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्म भर सकता है और एक ही आरआरबी से फॉर्म भर सकता है, ये चीज़ आप ध्यान दें, क्योंकि इससे पहले 2018 से पहले यहाँ पर अलग-अलग आरआरबी की वैकेंसी निक-, निकलती थी, सब लोग अलग-अलग आरआरबी में एक साथ फॉर्म लगा देते थे एक से ज़्यादा, तो ये चीज़ें बंद कर दी गई हैं, ये चीज़ आप ध्यान दें। बाकी आगे की अपडेट हम आपको देते रहेंगे। कोई भी डाउट हो आपको तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम आपको जवाब देंगे। और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें और यूजफुल और सही और सटीक इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।